किसी भाक्त ने पूँचा है, कि आपने दुनिया में क्या देखा है, यही परशन था ना परशन में ही एक घंटा हो गया है, अब उत्तर में देखो कितना टाइम लगता है परशन में ही प्रवचन सुरू हो जाता है, प्रवचन सब और फुलो भारा हुआ है हाँ, तो कबीर साहिब कहते हैं, दुनिया में मैंने देखा है, तन धरी सुखिया काहू न देखा यह कबीर साहिब की परिभासा है, शरीर को धारन करने के बाद किसी को मैंने सुखी नहीं देखा कोई न कोई दुख है, शरीर में बीमारी का दुख है, परिवार में कले कलेश का दुख है रिष्टेदारों की तरफ से दुख है अधिकारी करमजारी की और से दुख है पडोशी की और से दुख है चोर चंडाल की और से दुख है बेमानों की और से दुख है भाई से दुख है पतनी से दुख है पिता से दुख है माँ से दुख है कोई न कोई दुख है तो कभीर साहिब कहते है तन धर सुखिया काहू न देखा जो देखा सो दुखिया जिसको देखा उसको दुखी देखा तो पूँचने वाले ने फिर तर्क किया कि जब सब को आपने दुखी देखा तो किवल इंडिया वालों को देखा कि विदेश में भी देखा कवीर शाहिब विदेश तो गए नहीं थे भारत देश में भी सभी प्रदेशों में नहीं गए थे फिर भी कई प्रदेश में गए थे और कबीर शाहिब ने लिखा है कि देश भी देश से हों फिरा तो हो सकता भी देश भी गए हो अपने क्या पता और लिखा है उन्होंने कि देश भी देश से हों फिरा अब पता नहीं किस साधल से गए वो शादू बता रहा पैदल है ये लगता साथम चेला था कमंडली है इफाल दू बात बोल रहा है पैदल उसमें जब रामण के पास पुस्पक बिवान था तो हमारा कबीर पैदल गया और चाहे जैसे गया हो हम क्यों खोलें पोल उसकी पैदल गया कैसे गया क्या बात है तो कबीर शाहब कैसे गये जैसे गये तैसे गये वो जाने पर उन्हों ने ये कहा है कि देश वी देशे हो फिर गाउं गाउं की खोर खोर मने गली होता है गाउं गाउं की गलियों में गया हुए गली गली भरमन किया हूँ उदेश विदेश में भर्मन किया हूँ कोई नहीं जानता है कबीर सहब ने कितनी मेहनत किया है देश विदेश गोमना अभी वाहन से गोमो तो भी ठकान आती ही बताते है उस युग में क्या डबलब हुआ होगा पता नहीं खिर बेलगाड़ी तो थी ही पहले से लेकिन कबीर सहब कहते है उदेश अस्त की बात कहता हूँ सब का किया बिवेक शुरुद से लेकर सुर्यास तक सब की जानकारी में बता रहा हूँ सब के जीवन का बिवेक करके देख लिया हूँ सब के जीवन में दुख है तो फिर पूँछने वाले ने कहा क्या ग्रेस्त दुखी है कि साधू दुखी बोले दोनों दुखी कवीर सभी ने दोनों को समेट लिया बाटे-बाटे सब कोई दुखिया क्या गरही बहरा लिया ग्रेस्त भी दुखी है साधू भी दुखी बेरागा के ज़िए कियों कि जिस साधू को ठीक से आत्म ग्यान महीं है जिस साधू का बेरागय और आचरन ठीक नहीं है, मन ठीक नहीं है वो साधू की दुखी नहीं और जिस ग्रहस्त के अंदर नियम संयम नहीं है विवेक नहीं है संतोस नहीं है सहन सीलता नहीं है सद्गुण सदाचार नहीं है जिस ग्रहस्त के पास भक्ती भावना नहीं है धर्म मर्यादा नहीं है वो ग्रहस्त भी दुखी रहे गा सब दुखी रहे गा क्या गिरही बेरागिल हो जोगी जंगम तेयत दुखिया तापस के दुखदूना जो पहाडों में बैट कर तबस्या कर रहे हैं जंगलों में उनके जीवन में तो दुगना दुख उबसजादा दुखी है योगी लोग भी दुखी है जंगम जो घूमते फिरते रहते सादू संत वो भी दुखी कबीर शाहिब ने सब को समेट लिया तो फिर पूँचने वाले ने एक बड़ी बात पूँची फिर सुखी कैसे हुआ जा सकता है चलो साहिब ये कबीर शाहिब वा सिधान ढूड़ो कि सुखी कैसे हुआ जा सकता है सुखी तो कबीर शाहिब ने बताया कि शदगुर मिलें बहुत सुख लही है शदगुर सब्द सुधा रहे है कहें कबीर ते सदा सुखी है जे यह पदही बिचार है साहिब कहते हैं अगर सदगुर मिल जाए तो बहुत सुख मिल सकता है और सदगुर का मिलन वाह मिलन ना हो आंत्रिक मिलन होना चाहिए अस्थूल मिलन ना हो सुच्छम मिलन होना चाहिए तन का मिलन केवल ना हो मन का मिलन होना चाहिए सदगुर मिलें बहुत सुख लहीए सद्गुरु शब्द सुधारे शब्द सुधारे के दो अर्थ कि सद्गुरु अपने ज्ञान के सब्दों के द्वारा हमारी जिंदगी को सुधार देते है और जिंदगी सुधारते ही सुख का जनम हो जाता है जिंदगी बिगड़ती है दुख पैदा होता है और जिंदगी सुधर्ती है तो सुख पैदा होता है सद्गुरु के ग्यान के शब्द हमारे तन्मन बचन का सुधार करते हैं तब हमारे जीवन में सुख पैदा हो जाता है